टेक्स्ट नंबर 18 पे पढ़ेंगे, चर्चा करेंगे। तो ये बहुत ही सुंदर श्लोकों की श्रृंखला चली जा रही है और हमने लास्ट में लास्ट क्लास सुना था सेवनटीन श्रीमताम स्वकथा कृष्ण पुण्य श्रवण कीर्तन हृदय अंतस्तो ह्यभद्राणि विदुनोति सुतताम। सुत गोस्वामी बता रहे हैं किस प्रकार भगवान कृष्ण की कथा सुनने से एक व्यक्ति के हृदय में जो भी अभद्र है, सभी प्रकार के अभद्र नष्ट हो जाते हैं और ये कथा कितनी पुण्यवान होती है। तो आज के श्लोक में भगवान सूत गोस्वामी भागवत की महिमा के बारे में बताएँगे। नष्ट प्राय सुभद्रेशु नित्यम भागवत सेवया भगवती उत्तम श्लोके भक्तिर्भवती नैष्टिकी। तो ये श्लोक अक्सर हम श्रीमद् भागवत के जब क्लास स्टार्ट होता है तो ये पढ़ते हैं और भागवत की क्या महिमा है, बहुत ही सुंदर श्लोक है, इस पर चर्चा करेंगे आज। पढ़िए कोई ट्रांसलेशन इसका अनुवाद।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
यस प्रभु जी पढ़िए।
भागवत की कथाओं में नियमित उपस्थित रहने,
कक्षाओं में, कक्षाओं में,
भागवत की कक्षाओं में नियमित उपस्थित रहने तथा शुद्ध भक्त की सेवा करने से हृदय के सारे दुख लगभग पूर्णतः विनष्ट हो जाते हैं और उन पुण्य श्लोक भागवत में अटल प्रेमा भक्ति स्थापित हो जाती है, जिसकी प्रशंसा दिव्य गीतों से की जाती है।
हाँ एक मिनट आगे पढ़िएगा, एक मिनट के। तो भागवत की कक्षाओं में प्रभुपाद जी ने क्यों यहाँ कक्षा लिखा है? क्योंकि श्रील प्रभुपाद जी ने आप देखोगे इस्कॉन में हर दिन श्रीमद् भागवत के क्लास का जो है उन्होंने अरेंजमेंट किया है। एवरीडे मॉर्निंग आप देखोगे आठ से नौ प्रत्येक मंदिर में श्रीमद् भागवत पे क्लास होता है, एक एक श्लोक पर चर्चा होती है। तो इसलिए प्रभुपाद जी ने लिखा है कि प्रभुपाद चाहते थे कि हर इस्कॉन डिवोटी जो है वो सुबह की भागवत क्लास में आए, प्रेजेंट रहे, ये उनकी इच्छा थी। इसलिए आप देखोगे इस्कॉन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज प्रभुपाद जी ने बनाया वो है मॉर्निंग प्रोग्राम। सुबह साढ़े चार की मंगल आरती, फिर जपा, फिर गुरु पूजा, फिर भागवत क्लास। ये हर मंदिर में होता है, चाहे वहाँ पाँच भक्त हो चाहे पाँच सौ भक्त हो, लेकिन ये होता है। इसलिए प्रभुपाद जी कहते हैं just by attending classes in the morning Bhagavat class, अगर आप भागवत की कक्षाओं में नियमित रूप से उपस्थित रहेंगे और शुद्ध भक्तों की सेवा करेंगे तो आपके क्या होगा, नष्ट प्राय स्वभद्रेशु, जितना अभद्र है वो नष्ट हो जाएगा। नित्यम भागवत सेवया, नित्यम मतलब एवरी डे कॉन्स्टेंटली, ये नहीं केवल सात दिन सुन करके फिर और एक साल बाद सुनेंगे, नहीं, एवरी डे नित्यम भागवत सेवया भगवती उत्तम श्लोके।
हाँ, उत्तम श्लोक है। उत्तम श्लोक का श्लोक मतलब क्या है? वर्सेस। श्लोक मतलब वर्सेस, जो हम ये श्लोक सब पढ़ रहे हैं। उत्तम श्लोक, उत्तम श्लोक भगवान का नाम दिया गया है। क्यों? क्योंकि भगवान का गुणगान उत्तम श्लोकों में होता है। प्रत्येक शब्द जो इस संसार में बने हैं वो भगवान के गुणगान के लिए बने हैं, और भगवान के लिए चॉइसेस्ट वर्ड्स यूज किया जाता है उनको ग्लोरीफाई करने के लिए, इसलिए उनको उत्तम श्लोक गुणानुवादात कहते हैं। भक्तिर भवति नैष्टिकी, निष्ठा भक्ति आ जाएगी आपके हृदय में केवल भागवत को सुनने से और भागवत जैसे आ, व्यक्ति या महापुरुष की सेवा करने से। दो चीज, दो प्रकार के भागवत है, ग्रंथ भागवत, पुरुष भागवत। तो आगे तात्पर्य में और समझ में आएगा, प्रभु जी बताएँगे। पढ़िए प्रभु जी।
हरे कृष्णा। यहाँ पर हृदय से उन अमंगलकारी वस्तुओं को निकालने का उपचार दिया गया है जो आत्म साक्षात्कार के पथ पर अवरोधक रूप है।
हम्म।
यह उपचार है भागवतों की संगति करना, भाग, भागवतों की संगति करना।
हम्म।
भागवत दो प्रकार के होते हैं, एक तो ग्रंथ भागवत और दूसरे भक्त भागवत। ये दोनों ही भागवत कारगर औषधियां हैं और इनमें से कोई एक या दोनों ही अवरोधों को हटाने वाले हैं। भक्त भागवत ग्रंथ भगवान के ही समान है, क्योंकि भक्त भागवत ग्रंथ भागवत के अनुसार ही जीवन यापन करता है और ग्रंथ भागवत तो भगवान तथा उनके शुद्ध भक्तों अर्थात भागवतों के ज्ञान से पूर्ण है ही। भागवत ग्रंथ तथा भागवत व्यक्ति अभिन्न है।
हम्म, रुकिए प्रभु जी, एक मिनट रुकिए।
भक्त
तो देखिए यहाँ पर प्रभु जी लिख रहे हैं कि अमंगलकारी वस्तु को निकालने का उपचार दिया गया है। आत्म साक्षात्कार के पद पर अवरोध है। ये क्या है अमंगलकारी? ये है छह अनर्था। हाँ, काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर्य। तो हम लोग सब भक्ति कर रहे हैं, माला जप कर रहे हैं, हरिनाम जप कर रहे हैं, आ, शास्त्र का अध्ययन कर रहे हैं, भक्तों की संगति कर रहे हैं, लेकिन इन सब करते हुए आप देखोगे बीच में में हमारे जो अवरोधक है, जो हमारे हृदय में ये काम क्रोध है, ये हमें बाधा डालेगी, ये अवश्य होंगे। तो इसे काम वासना होगी जो हमारे मन को भौतिक विषयों में लेके जाएगी। यही कारण है कि हमारा मन जप में नहीं लगता है, मन जप में नहीं लग रहा है, भागवत पढ़ने में नहीं लग रहा है, इधर उधर भटक रहा है, क्योंकि हृदय में बहुत सारी इच्छाएं अभी भी खत्म नहीं हुई है। फिर क्रोध, किसी भक्तों पे क्रोध आ गया, गुस्सा हो गया, अननेसेसरी माइंड डिस्टर्ब हो जाता है। फिर फिर लोभ, <clears throat> आप देखोगे और मिल जाए, और मिल जाए, और मिल जाए, तो गृहस्थों के लिए धन कमाने का लोभ और ब्रह्मचारी या संन्यास के लिए जो वैराग्य उनके लिए पूजा लाभ प्रतिष्ठा का लोभ। तो ये सब चीज जो है काम क्रोध लोभ मद मत्सर या फिर अहंकार। अगर जब हम अच्छा भक्ति में आगे बढ़ते हैं तो अहंकार हमें घेर लेता है। तो इसलिए काम क्रोध लोभ मोह मद मत्सर्य, मत्सर्य, मत्सरता, कोई हमसे आगे भक्ति में आगे बढ़ रहा है तो उसको देख करके ईर्ष्या होती है, जलन होता है, है ना। तो इसीलिए क्या है, ये छह प्रकार के जो अमंगलकारी चीजें हैं, जो अभद्र हैं, ये बहुत बड़े बाधक है भक्तों के लिए। और कई बार इसके प्रभाव में आकर के लोग भक्ति छोड़ देते हैं। आप देखोगे अच्छे अच्छे भक्त हैं जो कई सालों से भक्ति कर रहे हैं, पर इनका प्रभाव पड़ने से क्या होता है, उनका, उनकी निष्ठा टूट जाती है, विश्वास टूट जाता है और भक्ति छूट जाती है। अगर आप ऐसा नहीं चाहते आपके साथ ऐसा हो, तो इसलिए क्या उपाय बता रहा है, दो चीज। पहला, नित्यम रूप से भागवत को पढ़िए, नित्यम रूप से। जो भक्ति में टिकना चाहता है अंत तक, उसको मैं हमेशा कहता हूं दो चीज का शरण लेना ही होगा, एक है हरिनाम, एक है श्रीमद् भागवतम। अगर आप भागवत का श्रवण, आप उसका शेल्टर नहीं ले रहे हो, आप मति फिर जाएगी आपकी भक्ति में। क्योंकि देखिए ये दुनिया में बहुत सारे इंफॉर्मेशन घूम रहे हैं। आप यूट्यूब खोल के बैठिए, पूरी रात बीत जाएगी, लेकिन इतने वीडियोस हैं कि कोई ठिकाना नहीं है, पूरी जीवन बीत जाएगी देखते देखते। हाँ, इतने इंफॉर्मेशन है, इतने सारी चीजें, लेकिन ये सब टेम्पररी भौतिक चर्चाएँ हैं। भागवत एक ऐसी चीज है जो परमानेंट वस्तु है, जो भगवान के मुख से निकला है, भगवान के बारे में गुणगान है। केवल एक व्यक्ति भागवत पढ़ते रहेगा ना, उसको कोई टेंशन लेना देना नहीं है, वो आराम से भगवत धाम पहुंचेगा, आराम से। सिंपल प्रोसेस है। भागवत छोड़ करके हमें और कुछ, हालाँकि हमारा मन भटकता है, लेकिन फिर भी भागवत घूम फिर के भागवत पे आइए। तो भागवत पढ़ना है, दूसरे महान भागवतों की सेवा करना। इससे क्या होगा, जब आप महान भागवत भक्तों की सेवा करते हो तब आपको भागवत पढ़ने में रुचि आएगी। ये दोनों कनेक्टेड है। तो जब आप व्यक्ति भागवत की सेवा करोगे तो उसके कृपा से आपको ग्रंथ भागवत में सेवा है कि कर, ग्रंथ भागवत पढ़ने की इच्छा आएगी। क्यों? क्योंकि व्यक्ति भागवत का ग्रंथ भागवत में पूर्णतया विश्वास है, उसका टेस्ट है। जब हम भक्तों की सेवा करते हैं तो हमारे से क्या होता है, हम जो भक्तों के अंदर अच्छे गुण है उसको इम्बाइब कर लेते हैं, उसको हम अपने अंदर ले आते हैं। इसलिए वैष्णव की सेवा पर बल दिया गया है। वैष्णव जब कृपा करेगा आप पर तो वो क्या देगा कृपा में? उसके पास तो कोई धन थोड़ी है, उसके पास कोई कला थोड़ी है बड़ी। वो कृपा में आपको अपनी अपना निष्ठा देता है, अपना विश्वास देता है, अपना फेथ देता है। उसका जो श्रद्धा है भगवान में वो आपको दान दे देगा। वो ये आपको पता भी चले वो कैसे दे दिया, लेकिन आपको दे देगा वो, just because you have pleased him और प्लीज हुएवर, प्रभु जी या माता जी कोई भी। तो आपको भी जब वैष्णव को खुश करते हो तो वैष्णव के मन में जो श्रद्धा है वो श्रद्धा उसकी वाणी के थ्रू आपके कान में घुसेगी और आपके हृदय में चली जाएगी। ये बात भागवत में खुद लिखा हुआ है कि एक वैष्णव जो कृष्ण के चरण कमल का आस्वादन जो कर रहा है, वो उनके चरण कमल का जो धूली है वो अपने हृदय से अपने वाणी के थ्रू निकाल करके जो श्रोतागण होते हैं, जो श्रद्धालु व्यक्ति हैं, जो समर्पित भाव से जो एक शिष्य या एक आ, कोई भी एक स्पिरिचुअल एंडेवर कर रहा है, जो व्यक्ति साधक जो है, उसके कान में वो घुसता है और उसके हृदय में जाता है और उसके हृदय में वो कृष्ण के प्रति वो प्रेम उत्पन्न कर देता है। ये प्रोसेस है। इसीलिए श्रवण करना चाहिए। सबसे पहला जो हमारी सेवा होती है महान वैष्णव के प्रति वो है उनको श्रवण करना। तो उस श्रवण मात्र से अपनी श्रद्धा को जो है वो आप तक ट्रांसमिट करते हैं, है ना। और जब वो आपके अंदर श्रद्धा आएगी तो आपको भी भागवत पढ़ने का मन करेगा, क्योंकि आपको लगा अरे ये व्यक्ति क्यों टेस्ट कर रहा है इतना कृष्ण भक्ति को, मैं भी करना चाहता हूँ। तो फिर वो आपको बताएगा भागवत पढ़ो। तो इसलिए क्या है, ये दोनों की सेवा करने से क्या होगा, अभद्र खत्म हो जाएँगे। और ज्यों ज्यों आपके हृदय से ये अभद्र निकलने शुरू होंगे, आप देखोगे भक्ति और टेस्टी होते चली जाएगी, आनंद आना शुरू हो जाएगा। तो इसीलिए क्या है, अभी हम लोग को आइडेंटिफाई करना चाहिए मेरे अंदर क्या अवरोध है, क्या मेरे अंदर दुर्गुण है जो मुझे भक्ति में रोक रहा है। हाँ, हालाँकि आप किसी शेयर करो मत करो, लेकिन अपने डायरी में लिख सकते हो। आप अपने आप को ऑब्जर्व कीजिए, दिन भर में आपके अंदर क्या थॉट्स आते हैं, किस प्रकार का विचार आ रहा है, कैसी भावनाएँ आ रही हैं, कैसा हमारा डीलिंग हो रहा है लोगों से, उसको नोट डाउन कीजिए। पहले हम लोग लिखते थे, हम लोग को एक साधना कार्ड बना के दिया गया था, उसमें लिखा गया था कि आज दिन भर में आपका, आपको कौन सी आपके अवरोध जो आपको सताए, काम क्रोध लोभ मोह मत्सर में टिक मारिए। तो हम उसमें टिक मारते थे। हालाँकि बड़ा अजीब लगता था कि अरे ये अपना पूरा हृदय खोलना इतना आसान नहीं है, लेकिन क्या करें, उस पर काम करना है हम लोग को। तो जितना जल्दी हम ऑनेस्ट बनेंगे, जितना जल्दी हम लोग उस पर काम करने के लिए आतुर होंगे, उतना जल्दी उसका रिजल्ट आएगा। बट कोई व्यक्ति अपने हृदय में जो, जो मैल उसको छुपा के बैठा हुआ है और सोचता ही अपने आप चला जाएगा, एक दिन आएगा जब ये बहुत बड़ा रूप लेके सामने आ जाएगा तो आप अनकंट्रोलेबल हो जाएगा। इसलिए शीघ्र शीघ्र जो है, जितना अपने कैपेबल में हो उतना इसको, इस पे काम करना चाहिए, अपने आप को ऑब्जर्व करके। हम सब के अंदर कुछ ना कुछ प्रकार के दुर्गुण हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन सबको उस पर काम करना है, प्रार्थना करना है भगवान से और भक्तों से, वैष्णव से प्रार्थना करना है, उनसे चर्चा करना है कि इसको कैसे निकाला जाए, इसको कैसे ठीक किया जाए, और धीरे धीरे हेल्प लेना है। तो यही प्रभुपाद जी यहाँ बता रहे हैं कि ये दोनों के जो हम शेल्टर लेने से क्या होगा, हमें अपने जो दुर्गुण है, अवगुण है, वो निकल जाएँगे। यस, आगे पढ़िए।
हरे कृष्ण।
हरे कृष्ण प्रभु जी।
हाँ।
हाँ पढ़िए वाल्मीकि प्रभु जी।
अ, भक्त भक्त भागवत भगवान का प्रत्यक्ष प्रतिनिधि है। अतः भक्त भगवान भक्त को प्रसन्न करने से ग्रंथ भागवत ग्रंथ का लाभ उठाया जा सकता है। मानवीय तर्क यह नहीं समझ पाता कि किस प्रकार भक्त भगवान या ग्रंथ भगवान की सेवा द्वारा कोई भक्ति के पथ पर अग्रसर होता है।
हाँ, एक मिनट रुकिए, रुकिए, एक मिनट रुकिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, आप कंटिन्यू कीजिएगा, बस यहाँ पर ये, ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट डाउन कर लीजिए।
किंतु हरे कृष्ण।
मानवीय तर्क यह नहीं समझ पाता किस प्रकार भक्त भागवत या ग्रंथ भागवत की सेवा द्वारा कोई भक्ति के पथ पर अग्रसर होता है। Human reasons fails to understand how by serving a devotee और reading Bhagavat one advance in spiritual life.
इसीलिए अपने बुद्धि से इसको दिमाग लगाने का प्रयास नहीं करना चाहिए। Just follow the spiritual master. इसलिए प्रभुपाद जी जब कह रहे हैं जो चीज तो कह रहे हैं, हम अपना ज्यादा दिमाग लगाएँगे उसमें बिविल्डर हो जाएँगे हम लोग। याद रखिए स्पिरिचुअल चीजें हैं, स्पिरिचुअल चीजें का रिजल्ट फले ना परिचय है, वो दिखता है आपको, लेकिन आप अपनी बुद्धि समझ नहीं पाएँगे। जैसे मैं कई बार अक्सर कहता हूं, लोग स्पिरिचुअल लाइफ में आते हैं लेकिन कई बार ऐसे ऐसे प्रश्नों में उलझ जाते हैं, जैसे हम क्यों गिरे स्पिरिचुअल वर्ल्ड से, हमने क्या सोचा था उस समय, कब हमारा पतन हुआ, ऐसी जटिल चीजों में घुस करके जो है अपनी भक्ति का नाश कर लेते हैं वो लोग। तो इसलिए क्या है, ऐसे चीजों में नहीं घुसना चाहिए हम लोग को। पहले जो हमें इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है उसको पालन करना चाहिए। तो भक्त भागवत और ग्रंथ भागवत की सेवा कीजिए, अपने आप भक्ति बढ़ेगा। पूरी दुनिया का बढ़ रहा है, आपका क्यों नहीं बढ़ेगा? पूरी दुनिया सेम सिस्टम को फॉलो करके आज भक्त बन रही है, चाहे वो भारत हो, चाहे जापान हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे साउथ अफ्रीका हो, कहीं पर भी आप देख लो। प्रभुपाद जी ने इसको प्रूफ करके दिखा दिया कि ये प्रोसेस यूनिवर्सल है, ये एक जाति के लोगों के लिए नहीं है, यूनिवर्सल है। इसमें बूढ़े, बच्चे, माताएँ, हाँ, प्रभु जी, सब लोग, कोई भी हो, सब के सब इस प्रोसेस काम करता है उस पर, मतलब ये यूनिवर्सल मेडिसिन है। तो इसीलिए इसको विश्वास रख के आगे बढ़ना चाहिए। तो जो लोग इस प्रोसेस पर संदेह करके अननेसेसरी इसको क्रिटिसाइज करते हैं या इसको अधूरे में छोड़ देते हैं, वो लोग का कोई रिजल्ट नहीं आता फिर। इसीलिए प्रभुपाद जी बता रहे हैं कि मानवीय तर्क नहीं समझ पाएगा इस चीज को, इसलिए तर्क वितर्क से कुछ नहीं मिलने वाला। पहले फॉलो कीजिए। और ये जैसे प्रभुपाद जी एक बार बता रहे थे कि एक भक्त था, उनका शिष्य था, वो उन्होंने कहा प्रभुपाद जी मुझे आपको देखते ही ओबेसेंसेस पे करने का मन नहीं करता है, मतलब मुझे झुकने का मन नहीं करता। अपने गुरु को देख करके प्रभुपाद जी ने कहा पहले झुको फिर मन करेगा। तो जो पहले गुरु आज्ञा दे रहे उसको पालन कीजिए और फिर देखिए होता है कि नहीं होता है, क्योंकि कुछ कुछ चीजें गुरु अपने अनुभव से आपको बता रहा है, वो आपको केवल जो है कुछ फ्लैटर करने के लिए वो करने के लिए नहीं बता रहे, अपने अनुभव से चीजें बता रहे हैं, उसको जस्ट फॉलो कीजिए और देखिए उनकी कृपा से रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा। यस प्रभु जी, कंटिन्यू कीजिए।
हरे कृष्णा।
हाँ।
किंतु ये तथ्य है कि है जिनकी व्याख्या श्रील नारद देव द्वारा की गई है, जो अपने पूर्वजन्म में एक दासी के पुत्र थे। दासी ऋषियों की टहल करती थी और इस तरह वह भी उनके संपर्क में आया। केवल उनके संपर्क से तथा उनका जट जुटन खाकर यह दासी पुत्र श्रील नारद देव नामक महान भक्त तथा एक महान व्यक्ति व्यक्तित्व बन सका। भागव, भागवतों की संगीत संगति के ऐसे चमत्कारी प्रभाव होते हैं। इन प्रभावों को व्यावहारिक रूप से समझने के लिए यह ध्यान देना आवश्यक है कि भागवतों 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 की ऐसी निशुल्क निष्कलुष संगति से दिव्य ज्ञान आश अवश्यमेव बड़ी आसानी से प्राप्त होगा, जिससे मनुष्य भगवान की भक्तिमय सेवा में स्थिर हो जाता है। वह भागवतों के मार्गदर्शन में भक्ति में जितनी ही प्रगति करता है, उतना ही वह भगवान की दिव्य प्रेममय सेवा में स्थिर होता जाता है। अतएव ग्रंथ भागवत की कथाओं को भक्त भक्त भागवत से ही प्राप्त करना ज़रूरी है और इस प्रकार इन दोनों भागवतों भागवतों के संयोग से नवदीक्षित भक्त की प्रगति होती रहेगी। हरे कृष्णा।
हाँ, थैंक यू। तो इसमें बता रहे हैं श्रील प्रभुपाद जी कि भक्त भागवत के बिना आप ग्रंथ भागवत को नहीं जान सकते हो। तो कई बार क्या होता है, लोग बोलते हैं हम अपने आप ही किताब पढ़ के भक्त बन जाएँगे, हमें भक्तों की क्या दरकार है। तो ये मूर्खता है। आप जब अपने आप से ग्रंथ पढ़ने का प्रयास करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे, आप फंस जाएँगे उसकी जटिलताओं में जाकर के। तो इसलिए क्या है, आपको कोई डिवोटी चाहिए जो आपको गाइड करे। तो जैसे कई बार भागवत में बहुत सारे ऐसे ऐसे चीजें बताई गई हैं जो आप या तो अभी उसके लायक नहीं हो और या आपकी अभी क्षमता नहीं है, तो आपको करना है कि नहीं करना ये कौन बताएगा? आपको एक एक्सपीरियंस डिवोटी बताएँगे कि आपको क्या करना है उस स्थिति में, है ना। तो इसलिए क्या होता है, कई बार लोग जो है अपने ही दम पे पढ़ लेते हैं और सोचते हैं कि हम बड़े महान बन गए हैं और अभी हम जो है सब कुछ जो है छोड़ छाड़ के आ जाएँगे, सब कुछ हम कर लेंगे, बस अब पूरा शुद्ध भक्ति में हम लग जाएँगे। लेकिन ये गलत हो जाता है, है ना। तो जैसे क्या है, कोई सडनली पढ़ लेता है भागवत और फिर मैं, मैंने केसेस से देखे हैं, जैसे कुछ न, खासकर नौजवान लोग नवयुवक स्थिति में जो रहते हैं, वो भागवत पढ़ लेते हैं, कुछ क्लास सुन लेते हैं और इंस्पायर, आप तो हम चलो ज्वाइन कर लेंगे आश्रम, आप तो पूरा फुल टाइम भगवान की सेवा में दे देंगे। आ जाते हैं कम उम्र में, ज्वाइन कर लेते हैं, एक साल दो साल तीन साल बीतता है, उसके बाद उनका मन विचलित होता है, माया का तो प्रकोप है ही और मन में इच्छाएँ हैं ही, तो फिर मन विचलित होता है, फिर छोड़ के जाते हैं यहाँ से और एकदम फिर उनका जो है विश्वास कम, उनकी भक्ति कम हो जाती है। इसलिए क्या है, जब तक आप किसी प्रॉपर व्यक्ति के संरक्षण में नहीं हो, आप भक्ति में प्रगति करना मुश्किल जाएगा। इस बात को जानना चाहिए। तो क्या है, हमें अपने फॉल्सी को कम करके शेल्टर लेना चाहिए। अपना अहंकार जो है वो हमें किसी भी व्यक्ति के आगे झुकने के लिए हमें रोकता है, हमें अलाउ नहीं करता। हमें लगता है कि हम बहुत ज्ञानी हैं, हम खुद बहुत जानते हैं और अपने आप पढ़ लिख करके हम समझ जाएँगे क्या है क्या नहीं। लेकिन आपको एक, एक गाइड चाहिए, एक ऐसा व्यक्ति चाहिए जो आपको पग पग पे आपको समझाए या आगे लेके बढ़ाए, क्या करना है कैसे करना है, ये बहुत जरूरी है। इसलिए पहले गुरुकुल सिस्टम होता था जहाँ पर एक गुरु के पास 25 साल तक व्यक्ति रहता था।
तो आजकल वैसा नहीं है। और इनफैक्ट आजकल तो मतलब इवन अगर आप इस्कॉन में भी देखोगे तो गुरु जो है उनके पास इतना समय ही नहीं है कि हम इतना समय देके गाइड करें। इसलिए हम भक्तों का संघ बनाते हैं, एसोसिएशन, जहाँ पर हमें कुछ डिवोटीज ऐसे होते हैं उस संघ में जिनकी बात हमें माननी चाहिए। अगर हम ऐसे भक्त हैं जिनके ऊपर किसी का हाथ नहीं है और जो किसी की बात नहीं सुनता, तो आप बड़े खतरे में हो। एटलीस्ट एक व्यक्ति तो होना चाहिए डिवोटीज में, मैं कह रहा हूं, जिनकी बात आप मानते हो। तो अगर मान लीजिए कोई माता है और अगर उनके हस्बैंड डिवोटी हैं तो उनका बात मानिए, आपके गुरु हैं उनकी बात मानिए। तो कोई तो ऐसा होना चाहिए जिसकी बात आप मानो और अगर आप कुछ गलत रास्ते में जा रहे हो तो आपको वो रोक पाए, है ना। तो कोई ऐसा व्यक्ति जीवन में होना बहुत जरूरी है। नहीं तो क्या होता है, ये मन जो है ये मनमानी करेगा और हमें लगेगा हम भक्ति कर रहे हैं, बट हम कुछ और ही कर रहे हैं, है ना। तो इसीलिए देखा गया है जो लोग अपने आप से भक्ति में आगे बढ़ते हैं तो वो लोग टेढ़े मेढ़े भक्त बनते हैं, मतलब आगे जाकर के बड़ा गड़बड़ करते हैं वो लोग, है ना। जरूरी नहीं है कि आज आप भक्ति में बहुत सॉलिड हो तो कल भी रहोगे, ये जरूरी नहीं है। बहुत भक्तों को देखा गया है जो पहले एकदम स्टॉलवर्ट ड्यूटीज थे, एकदम सारे नियम से पालन करते और आज वो सारे नियम तोड़ रहे हैं। बहुत लोगों को देखा गया है। देखिए, इतना जल्दी हमें अपने आप को भक्त नहीं मान लेना, अभी समय है, हम सब अभी नौसिखिए हैं, we are all neophytes now. अभी माया ने अपना असली जाल फेंका ही नहीं है हम लोग के ऊपर, अभी तो हम लोग बस ऐसी, अभी तो बस सरफेस पे गोते मार रहे हैं हम लोग। तो इसीलिए क्या है, भक्ति के और गहराइयों में घुसने के लिए हमें सहायता चाहिए, हमें हेल्प चाहिए, गुरु की संरक्षण चाहिए। और इसके लिए क्या होगा, सरेंडर होना पड़ेगा, ह्यूमिलिटी लाना पड़ेगा अपने अंदर। तो क्या है, आजकल क्या है, बहुत इंडिपेंडेंट नेचर सबका है और सब चाहते हैं कि हम जो करेंगे वही भक्ति है, और कोई किसी को कुछ बोल नहीं सकता, क्योंकि कुछ करेक्शन देते ही आजकल लोग जो है वो बुरा मान जाते हैं, फिर वो उनका ईगो हट हो जाता है, फिर वो सोचते हैं चलो छोड़ो इनको, ये तो बहुत करेक्शन दे रहे हैं हमको, हटाओ इनको, दूसरे को पकड़ते हैं, है ना। हमने देखा है जैसे मंदिर में कई लोग प्रचारक हैं, तो जैसे ही किसी प्रचारक ने किसी अपने काउंसिल या किसी को थोड़ा सा करेक्शन दे दिया, वो तुरंत जंप मार जाता है दूसरे ग्रुप में और जाके बोलता है प्रभु जी आप, आप हमें शेल्टर दीजिए, वो वहां पर ऐसा दिखाता है। फिर देखते हैं थोड़े दिन वहां रहता है, फिर वहां पर सेम चीज करता है वो। तो एक्चुअली उसको किसी के अंडर नहीं रहना है, वो खाली जंप मार रहा है एक से दूसरा एक। और ऐसा व्यक्ति का क्या हाल होता है बाद में जाकर के, जब उस पर समस्या आएगी उसको कोई नहीं बचाएगा। तो हमने देखा है ये बहुत उदाहरण ऐसे। तो इसलिए क्या है, एक व्यक्ति पे टिक के रहिए, एटलीस्ट कुछ सालों तक आप टिक के रहिए, सरेंडर रहिए, भक्ति के कुछ मूल सिद्धांतों को समझिए, प्रैक्टिस कीजिए, जीवन में अपनाइए, उसका रिजल्ट देखिए, कुछ रिलेशन को अपने अंदर धारण कीजिए। फिर आपको नहीं समझ में आ रहा है कुछ और आगे बढ़ना है तो उनकी आज्ञा लेकर के आगे बढ़िए, कोई टेंशन इसमें कोई बड़ी बात नहीं है।
लेकिन जो लोग खासकर नए में आकर के, नए क्या हमेशा ही इंडिपेंडेंट रहते हैं, मन मर्जी काम करते हैं, कोई किसी के नियम को नहीं मानते, उनके लिए बहुत खतरा है। आगे जाकर के आप देखोगे आपका माइंड इतना ट्रबल करने लग जाएगा, भक्ति करने ही नहीं देगा बिल्कुल भी। तो ये जो आज जो आनंद आ रहा है ये सब खत्म हो जाएगा। इसीलिए अपने आप को समय रहते भक्तों के समूह में प्रोटेक्शन बना लीजिए, अपना अच्छा फ्रेंड सर्कल बनाइए, जहाँ पर भले दो भक्त, तीन, दो तीन भक्तों, तीन चार भक्तों जिनसे आप अपने मन की बात शेयर कर सकते हो, हृदय की बात शेयर कर सकते हो, और आप जो है अपने दिल को, अ, अपने जो भी अपने अंदर चल रहा है उसको बता सकते हो। क्योंकि क्या हम दुनिया में एक और जिंदगी जीते हैं और एक और। अच्छा चलिए अभी मैं यहाँ पर प्रश्न पूछता हूँ, आप में से कितने लोग हैं जिन लोग के पास एटलीस्ट एक डिवोटी ऐसा है जिनको आप अपने बारे में सब कुछ बता सकते हो, आपकी कमजोरियाँ, स्ट्रेंथ, हाँ एटलीस्ट एक डिवोटी आपके जीवन में है, हैंड रेस कीजिए, जो बी ऑनेस्ट, जिनको आप अपने मन की सारी बात बता सकते हो बिना झिझक के, बिना ये फील किए कि वो क्या सोचेगा मेरे बारे में, वो क्या होगा और मेरा बहुत बुरा हो जाएगा ये ऐसा। ओके, तो बहुत हैंड्स आ रहे हैं, छह ही जन का खाली अभी तक आ, आया है, सात, आठ,
हे कसं करायचं ग हँड?
नौ।
अरे ओ सॉरी।
<laughs> तो क्या है? <laughs> आप में से कई लोग हाथ उठा रहे हैं, बट आर यू श्योर? क्या आप सही में इतना श्योर हैं? चलिए भगवान आपको टेस्ट करेंगे, मैं तो अभी टेस्ट नहीं कर सकता, but Krishna will see that. अगर आपके पास ऐसे भक्त हैं तो आप बड़े फॉर्चुनेट हो, तो कहीं ना कहीं आपने शेल्टर लिया है ऐसे ड्यूटी का। देखिए ऑलमोस्ट कितना टेन, आठ, दस ही हाथ आए, थर्टी एट लोग अभी ज्वाइन कर रखे इसमें, थर्टी, थर्टी सेवन है ना। तो क्या है, ये इतना आसान नहीं होता है। तो जो लोग ने हाथ उठाए ये मत सोचिए कि आप अरे हम तो बहुत निकृष्ट, ऐसा नहीं है। और जो लोग हाथ उठाए उनका भी समय बताएगा कितना वो क्या कितने पानी में है सब लोग। Thank you, thank you for your honest reply. तो क्या होता है कि ये बहुत जरूरी है। देखिए रिलेशनशिप को मेंटेन करना भक्तों के बीच में एक बहुत ही बड़ा चैलेंजिंग टास्क है और ये बहुत जरूरी है हम भक्तों के लिए, क्योंकि हमारी संख्या अल्पसंख्या है, हम लोग बहुत कम लोग हैं और माया के जो एजेंट्स हैं वो बहुत ज्यादा हैं बाहर में, समझ रहे हैं ना आप। तो आप दिन में कितने भक्तों से मिलते होंगे? अगर आप परिवार में आपके फैमिली में ड्यूटी है तो बहुत अलग बात है, बट अगर आप बाहर माया और कितने आप माया में फंसे लोगों से मिलते हो आप सोचिए।
कितना बड़ा रेशियो है। ऑफकोर्स हम तो मंदिर में तो बहुत बड़ी हमारी भाग्यशाली है ये हम, हम लोग, बट स्टिल, तो इसीलिए आप सोचिए कि जिन भक्तों से आप मिलते हो वो आपके वो सेवियर हैं। केवल वो धोती कुर्ता तिलक पहने या साड़ी पहनी माता है या वो तिलक लगा रखी है, कंठी माला पहनी है, हाथ में माला लिए हुए है, वो आपको देखते ही उनको समझना चाहिए अरे ये मेरा सेवियर है, मुझे बचाने के लिए आ गए, भगवान ने भेजा इनको बचाने के लिए मुझे। तो इसीलिए इन लोगों का सम्मान करना, इन लोगों की वैल्यू समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं अभी एक भक्त से मिल रहा था जो कुछ समय से थोड़ा सा दूर हो गए हैं, मंदिर नहीं आ रहे हैं और अपने काम में बहुत व्यस्त हो गए हैं। तो लिटरली वो मुझे बोल रहे थे, प्रभु जी अभी तो आप इस्कॉन छोड़िए, कोई धोती कुर्ता पहने दिखता है ना, मन करता है गले लगा लूं उसको, खाली धोती कुर्ता पहना हुआ है वो, ऐसा लगता है डिवोटी डिवोटी डिवोटी, ऐसा उसको फील आता है देख करके। तो ऐसा हो जाता है। इसीलिए क्या है, डोंट टेक डिवोटीज चीपली, भक्तों को सस्ते में मत लीजिए। हर एक भक्त जो सुबह हर दिन सुबह उठ करके माला जप कर रहे हैं, चार नियम का पालन कर रहे हैं, वो बहुत स्पेशल है क्योंकि वो तपस्या कर रहे हैं और हर एक भक्त हमारे जीवन में कंट्रीब्यूट कर रहा है। तो इसीलिए क्या है, we have to value their contribution in our life, चाहे वो थोड़ा हो चाहे बड़ा हो, छोटा हो या बड़ा हो, बट कंट्रीब्यूशन कंट्रीब्यूशन होता है। तो इसलिए अपने स्वयं में भक्ति करने का प्रयास मत कीजिए कि अकेले हम संभाल लेंगे, नहीं संभाल पाएंगे। माया बहुत दुस्तर है। दैवे सगुण मम माया दुरत्तया, भगवान ने कहा है दुरत्तया, हमारी तो हैसियत ही क्या है, भगवान कह रहे दुरत्तया है, very difficult to overcome, very difficult to overcome. तो इसलिए कंटिन्यूसली चले रहना, साल भर साल, हर दिन, हर महीने, एक साल एक साल, सोचिए आपने लाइफ टाइम कमिटमेंट किया है, ये कितना इंपॉर्टेंट है, ये कितना बड़ा कमिटमेंट है। ये लाइफ टाइम हम सोलह माला जप करेंगे, चार नियम पालन करेंगे, गुरु के आज्ञा का पालन करेंगे, मंदिर आएंगे, सेवा करेंगे, भागवत पढ़ेंगे, गलत कामों से दूर रहेंगे। लाइफ टाइम कमिटमेंट कितना बड़ा कमिटमेंट है। और इसी कमिटमेंट के रिवार्ड में आपको भगवान अपनी भक्ति देते हैं, गुरु आपको कृपा करते हैं, कृष्ण आपको कृपा करते हैं, बिकॉज यू हैव कमिटेड. तो कमिटमेंट के बाद उसको तोड़िए मत। कमिटमेंट आपने किया है, आपने प्रण लिया है, अब एक बार कर दिया कर दिया, नो टर्निंग बैक। तो इसलिए क्या है, बढ़ते रहिए आगे, चाहे तकलीफ आए चाहे कुछ भी आए, करना है मतलब करना है, बाकी सब कृष्णा देख लेंगे। तो इसलिए व्यक्ति भागवत की सेवा, उसके संगति से ही ग्रंथ भागवत में आपका विश्वास जागेगा और आपका जो है आपको श्रद्धा जागेगी इसमें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। कोई प्रश्न है इस श्लोक पर किसी का, या कुछ आपको कुछ कहना है, कुछ आपके विचार हैं तो आप बोल सकते हैं, नहीं तो हम नेक्स्ट श्लोक के आगे बढ़ेंगे क्योंकि सब इंपॉर्टेंट श्लोक है, इस पर समय देना उचित है।
ठीक है, नेक्स्ट श्लोक। तदा रजस्तमो भावा कामलोभादयश्च ये चेत एतेरनाविद्धम स्थितं सत्वे प्रसीदति। पढ़िए इसका ट्रांसलेशन।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ पढ़िए माता जी।
जो ही हृदय में अटल प्रेमा भक्ति स्थापित हो जाती है, प्रकृति के रजोगुण तथा तमोगुण के प्रभाव प्रभाव जैसा काम, इच्छा तथा लोभ हृदय से लुप्त हो जाते हैं, तब भक्त सत्व गुण में स्थित होकर परम सुखी हो जाता है।
हाँ एक मिनट रुकिए माता जी। तदा रजस्तमो भावा, रजस्तमो। अब देखिए क्यों भगवान ये क्यों सूत गोस्वामी रजस्तमो की बात बोल रहे हैं। चलिए गीता में जाके देखते हैं, तीसरे अध्याय में क्या बोलते हैं भगवान। काम ऐसा क्रोध ऐसा रजोगुण समुद्भवा। रजोगुण से उत्पन्न होता है काम और क्रोध। तो पहले भगवान ने सूत गोस्वामी बताया कि अनर्थ जाएँगे, बट अब उसका टेक्निकल डिटेल्स बता रहे कैसे स्टेप बाय स्टेप वो जाएँगे। क्यों जाएँगे वो? क्योंकि जो उसका उद्गम पॉइंट है रजोगुण, वही खत्म हो जाएगा। काम क्रोध लोभ मोह मत्सर ये सब रजोगुण तमोगुण से आता है। और जब आप कृष्ण की कथा सुनते हो तो क्या होता है, इस कथा सुनने से आपके अंदर से रजोगुण तमोगुण चला जाएगा। हाँ, और रजोगुण तमोगुण गया तो क्या होगा फिर, उसके जाने से काम लोभ खत्म हो गए। काम लोभा दयश्चये चेत एतेर अनावृद्धम। चेत एतेर, चेत मतलब चित्त। हाँ, तो आ, ये जब चित्त जब शुद्ध होगा तब क्या होगा, स्थितम सत्वे प्रसीदति। भक्त सत्वगुण में स्थित होकर परम सुखी होता है, क्योंकि सत्वगुण का लक्षण है सुखी होना, हैप्पीनेस, सत्वगुण का वो लक्षण है। अभी हम लोग भक्ति करके भी सुखी नहीं है क्योंकि हम लोग रजोगुण तमोगुण के प्रभाव में हैं, और काम क्रोध लोभ होने के कारण हम लोग सुख का अनुभूति नहीं कर रहे। हालाँकि कृष्णा को से बहुत ब्लिसफुल है। तो जो भक्त जितना रजोगुण तमोगुण से बचा रहेगा, जितना सत्वगुण में रहेगा, उतना सुखी का अनुभव करेगा वो। और जो भक्त जितना रजोगुण तमोगुण में फंसा रहेगा उतना वो दुखी रहेगा। तो अगर हम लोग भक्ति में सुख नहीं है तो कहीं ना कहीं अभी तक हृदय से रजोगुण तमोगुण का प्रभाव गया नहीं है, बहुत भयंकर प्रभाव है, इसको निकालना होगा। इसलिए कठोर साधना करनी होगी, कंटिन्यूअस रीडिंग, हियरिंग, चैंटिंग करना होगा, मेहनत करना होगा इसके लिए। यस माता जी, कंटिन्यू कीजिए तात्पर्य।
तात्पर्य अपनी।
हाँ पढ़िए, डिस्कनेक्ट हो गया I think. Somebody else?
हरे कृष्ण मुझे पढ़ो।
हाँ पढ़िए।
हरे कृष्ण प्रभु जी।
ओके माता जी इज बैक, यस पढ़िए माता जी, कंटिन्यू।
तात्पर्य अपनी दिखता नहीं।
हाँ एक मिनट, एक मिनट नीचे कर रहे हैं, स्क्रॉल कीजिए। हो गया, हो गया।
तात्पर्य अपनी सामान्य संवैधानिक स्थिति में जीव आध्यात्मिक आनंद में पूर्ण रूप से तुष्ट रहता है। यह स्थिति ब्रह्मभूत या आत्मनंदी अर्थात आत्मतुष्टि को स्थित कहलाती है। यह आत्मतुष्टि किसी निष्क्रिय मूर्ख की तुष्टि से जैसे नहीं होती। निष्क्रिय मूर्ख अज्ञान अवस्था में रहता है, किंतु आत्मतुष्टि आत्मानंदी इस भौतिक जगत से परे होता है। सिद्धि की यह अवस्था अटल भक्ति में स्थित होती ही प्राप्त हो जाती है। भक्तिमय सेवा कोई निष्क्रियता नहीं, अपितु आत्मा की अनन्य सक्रियता है।
हाँ हाँ वेट कीजिए, वेट कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट परपोर्ट प्रभुपाद जी दे रहे हैं यहाँ पर। सेल्फ सेटिस्फैक्शन, आत्म अनुभूति। जो आत्म अनुभूति होती है वो ब्रह्मभूत का शरीर होता है। ब्रह्मभूत प्रसन्न आत्मा न सोचते न कांक्षति, गीता में भगवान कहते हैं। जब एक व्यक्ति ब्रह्मभूत के स्टेज में पहुँच जाता है तो वो उसके मन में कुछ और विचार नहीं आता, कोई ना वो आगे की सोचता है, ना पूर्व का उसका कोई लैमेंटेशन कुछ ऐसा रहता है। लेकिन प्रभु जी बोल रहे हैं ये कोई ऐसी स्थिति नहीं है कि जहाँ पर आप एक इनएक्टिव स्टेट में आ जाते हो। इनएक्टिव मतलब कोई कार्य नहीं कर रहे हो, नहीं। प्रभुपाद जी कहते हैं जैसे मान लो एक मंदिर में एक भक्त है जो सुबह सुबह छह बजे सब्जी लेने जा रहा है और उसके मन में आज यही भाव है कि आज भगवान के लिए सबसे अच्छी सब्जी लेके आऊँगा ताकि भगवान को ये भोग लगेगा, या भक्तों के लिए मैं आज ये सब्जी बनाएँगे हम लोग उनके प्रसन्नता के लिए, बोलते हैं दिस इज समाधि। तो हालाँकि एक भौतिक स्तर पे, अ, लगेगा लोगों को कि ये कैसा काम कर रहा है, तोलमोल कर रहा है, पैसा का लेन देन कर रहा है, हाँ ट्रक गाड़ी पे चढ़ के जा रहा है, सब्जी का बोरा उठा रहा है, पसीने में लदा हुआ है, हाँ और ये आ, इतना मेहनत कर रहा है, ये क्या भक्ति है? ये भौतिक दृष्टि है। आध्यात्मिक दृष्टि क्या है? यह है क्योंकि वो भगवान के लिए कर रहा है। इसलिए प्रभु जी बोलते हैं self satisfaction is not an such a person not an inactive fool. Inactive fool मतलब वो कोई मूर्ख व्यक्ति नहीं है जो केवल कुछ नहीं करने कर रहा है और केवल बैठ करके जो है हाँ मैं बहुत आनंद में हूँ, मैं मन ही मन जप करता हूँ, मैं मन ही मन आनंद को अनुभूति कर रहा हूँ। ये आनंद जो है ये एक धोखा है।
बट जो व्यक्ति पूर्णतया से सक्रिय भाव से सेवा में लगा हुआ है, अपना खून पसीना बहा रहा है भगवान की सेवा के लिए, वो व्यक्ति वास्तव में उस सेटिस्फेक्शन को अनुभूति कर रहा है। भक्ति ठाकुर कहते थे, the pain which I get in service of Lord is the source of greatest bliss for me. जब भगवान की सेवा करते हुए मुझे कष्ट होता है, जो दर्द आता है, वो मेरे लिए सबसे बड़ा आनंद का विषय है। इसलिए आप देखोगे जो भक्त भक्ति में जितना आगे बढ़ेगा उतनी और सेवा करने का उसके मन में आएगा। एक सिंपल बैरोमीटर है कि आप भक्ति में प्रगति कर रहे नहीं कर रहे। एक बैरोमीटर ये है आप जानने के लिए कि आपके मन में सेवा की भावना कितनी आ रही है, और अगर बढ़ता जा रहा है, नहीं और करेंगे और करेंगे और करेंगे, भले ही हम कर नहीं पा रहे, हमारी कैपेबिलिटी नहीं है वो नहीं, लेकिन मन में आ रहा है कि मन करे कि पूरे दुनिया को भक्त बना देंगे हम लोग, इतने लोग हम प्रसाद खिलाएँगे, इतना सेवा करेंगे, बड़ा रथ यात्रा करेंगे। प्रभुपाद जी को देखिए, श्रील प्रभुपाद जी मतलब कभी थके ही नहीं आज तक, टायरलेस एफर्ट, टायरलेस एफर्ट। मतलब प्रभुपाद जी एक खोलते थे मंदिर, उसका उद्घाटन में, उसी उद्घाटन में बोलते now will open next temple there. तो इतना डिजायर है, इतना स्ट्रॉन्ग डिजायर है इस कृष्ण भावनामृत को प्रचार करने के लिए कि शरीर भले ही साथ नहीं दे रहा, लेकिन वो डिजायर इतना स्ट्रांग है कि उस डिजायर से सब कुछ अपने आप क्रिएट हो रहा है। शुद्ध भक्त की इच्छा से सब कुछ क्रिएट हो जाता है, just, just by because of his desire भगवान उसको पूर्ण कर देते हैं। तो इसलिए because they are advance devotees, इसीलिए क्या है ये इच्छा को उत्पन्न करना। और ये क्या होगा जब हम अपने आप को सेवा में पूर्णतः लगाते जाएँगे। बट कोई भक्त है जो सेवा में, सेवा से चोरी मार रहे हैं, सेवा नहीं करना चाहते हैं भगवान की, बहाना मार रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो फिर क्या है, वो धीरे धीरे बस घसीट रहे अपने आप को भक्ति में, वो आनंद नहीं ले पाएँगे वो सारी। और जितना अभी इनिशियल से जो अपना हम पसीना बहाएँगे भगवान की सेवा के लिए, उतना हृदय का शुद्धिकरण होगा। नहीं तो जो लोग खाली बैठ करके सोचेंगे हम जप करके बस भक्त बन जाएँगे, तो क्या है, उतना अहंकार बढ़ जाएगा, है ना। इसीलिए भक्ति सिद्धांत ठाकुर जी एक बहुत अच्छा गीत लिखे हैं, दुष्ट मन तुम्ही किसेर वैष्णव, हाँ प्रतिष्ठारत करे, तो बोलते हैं हे दुष्ट मन, तुम किस प्रकार के वैष्णव हो, तुम सोचते हो तुम जप माला लेके बैठ गए हो और केवल प्रतिष्ठा के लिए, तब हरि नाम केवल कैतव, कैतव मतलब चीटिंग है ये। तो कई लोग सोचते हैं हरिदास ठाकुर बनेंगे हम लोग, हरिदास ठाकुर तीन लाख नाम जप कर रहे थे तो इतना उनका, उनको प्रसिद्धि हुई, महाप्रभु ने उनको नामाचार्य बनाया। तो कई बार भक्त लोग सोचते हैं हम लोग कुछ सेवा नहीं करेंगे, बैठ के चौसठ माला जप करेंगे बस, और दुनिया को हम दिखाएँगे हम चौसठ माला करते हैं। ये कैतव है, भक्तों को बोलते हैं। बिना सेवा के, बिना हृदय के शुद्धिकरण के आप ये नाम जाप कर रहे हो केवल प्रतिष्ठा के लिए। और वो बोलते हैं प्रतिष्ठा सुकर विष्ठा, जो इस भक्ति में जो प्रतिष्ठा आती है पूजा ला, वो सुकर की विष्ठा, मतलब सोचिए कितना गंदा उपमा दिया है, गंदा इन सेंस भौतिक स्तर पे। सुकर जो है, एक सुअर है, वो दूसरों का मल विष्ठा खाता है और वो कहना है ये प्रतिष्ठा उसका विष्ठा है, मतलब विष्ठा इंटू विष्ठा, विष्ठा स्क्वायर। तो ये उपमा देते हैं भक्ति सिद्धांत ठाकुर जी इस प्रतिष्ठा के लिए। जो लोग भक्ति का एक शोबाजी करते हैं और केवल माला, जैसे अभी आप अभी जन्माष्टमी आ रही है, कुछ भक्तों का आप देखो सकते हो ऐसा, अगर दिखे तो दिन भर हाथ में माला लिए रहेंगे और उनको सेवा बोलो प्रभु जी जप कर रहा हूँ, सुबह सेवा बोलो प्रभु जी जप बाकी है, दोपहर को सेवा बोलो प्रभु जी जप बाकी है, शाम को बोलो प्रभु जी जप बाकी है। क्या दिन भर जप ही कर रहे हो क्या? सोलह माला नहीं हो अब तक? तो ये लोग क्या है, वो खाली दुनिया को दिखा रहे हैं हम तो जप करे जप करे, क्योंकि क्या है आम पब्लिक को देख करके थोड़ा सा वो अरे देखो कितना जप करता है, कितना आ, वो है। लेकिन सेवा भी करना चाहिए साथ में। जब लोग देखेंगे कि आप अपना पसीना बहा रहे हो, मेहनत कर रहे हो, वो दिखता है जब भक्तों में कि सिंसियरली जो एंडेवर कर रहा है उसका हृदय का शुद्धिकरण होता है। इसीलिए क्या है, साधना और सेवा दोनों इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब ये नहीं खाली सेवा करेंगे साधना नहीं करेंगे। साधना करने से सेवा में मन लगेगा, सेवा में कृष्ण चेतना बनी रहेगी। साधना नहीं करोगे तो सेवा खाली एक मटेरियल वर्क हो जाएगा, हाँ, शर्मा ये वही केवलम। और अगर सेवा नहीं करोगे तो साधना से केवल अहंकार बढ़ेगा कि हम बहुत बड़े साधक हैं, हम बहुत बड़े ज्ञानी हैं। दोनों ही चाहिए, प्रभुपाद जी बोलते हैं, साधना और सेवा। तो इसीलिए यहाँ पर प्रभुपाद जी बता रहे हैं कि ये जो व्यक्ति है वो डिवोशनल सर्विस, सेवा करके ही जो है वो धीरे धीरे अपने आत्मा का उद्धार करता है। तो वो सेवा जो है वो आत्मा की अनअलॉयड एक्टिविटी है, शुद्ध रूप की प्रकार की सक्रिय भाव से कार्य करना, ये आत्मा का आ, मूलभूत स्वरूप है। यस, नेक्स्ट पैराग्राफ। हाँ पढ़िए कोई और, आत्मा की यह सक्रियता।
हरे कृष्ण प्रभु जी।
हाँ पढ़िए माता जी।
आत्मा की यह सक्रियता पदार्थ के संसर्ग से अ, अपिश्रित दूषित हो जाती है। फलतः काम, इच्छा, लोभ, निष्क्रियता, मूर्खता तथा निद्रा के रूप में रुग्ण कार्य कार्यकलापों का उदय होता है। भक्तिमय सेवा का प्रभाव रजोगुण तथा तमोगुण के इन प्रभावों की पूर्ण निराकरण होने पर प्रकट होता है। तब भक्त तुरंत ही सत्वगुण में स्थित हो जाता है और वह उन्नति करता हुआ वासुदेव के पद पद या शुद्ध सत्व के पद की ओर उठने को अग्रसर होता है। केवल इस शुद्ध सत्व की अवस्था में कोई व्यक्ति भगवान के शुद्ध प्रेम के कारण अपने समक्ष कृष्ण की कृष्ण को सदा देख सकता है।
हम्म।
भक्त
कंटिन्यू यस
भक्त सदैव शुद्ध सत्व में रहता है, अतः वह किसी को हानि नहीं पहुंचाता।
हम्म।
किंतु एक अभक्त चाहे कितना ही शिक्षित क्यों न हो, सदैव हानिप्रद होता है। भक्त न तो मूर्ख होता है न रजोगुणी। हानि पहुँचाने वाले मूर्ख तथा रजोगुणी व्यक्ति भगवत भक्त नहीं बन सकते, भले ही वे अपने बाहरी वेश से अपने आप को भक्त क्यों न प्रदर्शित करें। भक्त में सदैव ईश्वर के सद्गुण पाए जाते हैं। इन गुणों इन गुणों की मात्रा भले ही भिन्न हो, किंतु गुणता की दृष्टि से भक्त तथा भगवान एक समान होते हैं।
हम्म ओके thank you तो यहाँ बता रहे हैं कि जब हम शुद्ध सत्व गुण में आते हैं तब हम भगवान कृष्ण को हमेशा हाँ, रूबरू होकर के फेस टू फेस देख सकते हैं और प्योर अफेक्शन में देख सकते हैं। तो देखिए हर प्रकार के लोग मंदिर आते हैं लेकिन सबको भगवान के देखने का जो है एक तरीका अलग होता है। जब एक शुद्ध भक्त आते हैं और वो विग्रह को देखते हैं तो उनके अंदर एक भाव होता है, एक प्रेम होता है, एक अफेक्शन होता है। लेकिन हम हम जैसे मुझ जैसे कई लोग जब जाते हैं तो रजोगुण तमोगुण के भाव में आकर के वो केवल एक हाँ चलो जो नियम है देखना है अभी क्या करें, अभी डीटी देखना है, उनको ओबेसेंस पे करना है, लेकिन वो भाव उत्पन्न नहीं होता। तो कई बार लोग सालों से सालों मंदिर आते हैं। आप देखो कितने ऐसे लोग हैं जो दस साल से मंदिर आ रहे हैं बट उनका हृदय परिवर्तन नहीं हुआ अभी तक, क्योंकि वो भाव उनके अंदर आया नहीं, वो ये जो प्रोसेस को फॉलो नहीं करते। कुछ लोग आते हैं मंदिर बट कभी क्लास नहीं सुनते, है ना। आप देखोगे बहुत ऐसे लोग हैं जो कई सालों से मंदिर आ रहे हैं, उनका घर मंदिर के पास होगा, केवल आएँगे दर्शन करेंगे अपना और वही पीठ मोड़ चले जाएँगे। एक माला जप नहीं करते वो लोग, तिलक नहीं लगाते वो लोग, धोती कुर्ता नहीं पहनेंगे, क्लास में नहीं बैठेंगे। तो वो सोचते बस वो मंदिर जैसे हम लोग अपने जो गाँव में मंदिर जाते थे ना, घंटी बजा के आना है, बस वही वाला चीज है उनके लिए। तो क्यों डेली रूटीन है, माँ बाप से सीखा है तो वो रूटीन बन गया है। बट हृदय परिवर्तन कब होगा? जब हम बैठ के कक्षा सुनेंगे, भक्तों का संग लेंगे, भक्तों से आदान प्रदान करेंगे, और तब जो है ये हार्ट ट्रांसफॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पर प्रभा जी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बोल रहे हैं कि एक भक्त जो है हमेशा शुद्ध सत्वगुण में रहता है और इसीलिए वो किसी की हानि नहीं चाहता। हानि नहीं चाहने का मतलब केवल शारीरिक रूप पे नहीं, इवन मानसिक रूप पे भी। तो एक भक्त अगर सच्चे में भक्त होगा तो वो किसी भी व्यक्ति को डिस्करेज नहीं करेगा कभी। इसलिए एक चीज याद रखिए, भले ही अगर आप किसी भक्त को एनकरेज ना कर पाओ तो डिस्करेज मत कीजिए। कोई ऐसी शब्द मत बोलिए जिससे उसकी भक्ति में हानि आ जाए या उसका विश्वास टूट जाए। ये सबसे बड़ा अपराध है। तो कई बार क्या होता है, जो लोग इमैच्योर डिवोटीज होते हैं, सो कॉल्ड डिवोटीज, वो लोग क्या है इमैच्योर डील करते हैं लोगों से, और उसकी वजह से वो भक्तों को मानसिक रूप से हानि पहुंचाते हैं। ये तो बात देखिए, शारीरिक रूप का जो हानि है वो तो फिर भी आदमी सह लेगा थोड़ा, जैसे मान लो वो तो चीज जो ठीक हो गई सब ठीक हो जाता है, लेकिन मानसिक रूप की जो हानि है बड़ा गहरा होता है, वो जाता नहीं है। इसलिए जो आप भक्तों के समाज में आते हैं, सोच समझ के बोलिए, सोच समझ के व्यवहार कीजिए। कौन हमारी बात को कैसा पकड़ लिया कोई जानता नहीं है, है ना। तो इसीलिए क्या सावधान रहना चाहिए, बहुत सावधान रहना चाहिए कि हम क्या बोल रहे हैं और हमारी वाणी क्या है। इनफैक्ट इवन हम जब समाज में बिहेव कर रहे हैं एज ए डिवोटी, तो लोग हमारी बात को गहराई से सुनते हैं, हम क्या बोल रहे हैं, हमारा क्या मत है, क्योंकि वो समझते हैं कि हम लोग तो इस्कॉन जा रहे हैं, कुछ तो हम पढ़ रहे हैं, हम तो कुछ, कुछ तो महान काम कर रहे हैं हम लोग। लेकिन अगर हमारे चरित्र में, हमारे व्यवहार में वो चीज नहीं दिख रहा है तो भी लोग पकड़ लेते हैं ये फालतू में ऐसी खाली नाटक कर रहा है, है ना। तो ये चीज से थोड़ा सा सावधान होना चाहिए। इसे बोलते हैं प्रभुपाद जी the harmful, foolish and passionate, जो दूसरों को हार्म पहुंचाता है, मूर्ख व्यक्ति और अति रजोगुण वाला व्यक्ति, वो कभी भक्त नहीं बन सकता, है ना। तो जैसे हार्मफुल आपको उदाहरण देता हूं मैं, जैसे अभी जन्माष्टमी में कई लोग आ, आते मंदिर में सेवा के लिए, और वो लोग रेगुलर मंदिर नहीं आते, बस वो समा उधर कुछ डोनेशन दिए टेंपल में या कुछ ऐसा है, तो आकर के वो लोग बैच लगा करके खड़े हो जाते हैं लाइन पे, क्राउड कंट्रोल करते हैं, कुछ करते हैं। अब क्या होता है, ये लोग के सामने जब कोई मान लो कोई व्यक्ति आ रहा है उसको, तो वो लोग झटका मार गए, साइड हट तू, ये नहीं होगा, यहाँ से नहीं जाना है, ये नहीं करना है, वो नहीं करना है, अपना दादागिरी दिखाते हैं। तो ये चीज होता है। तो वो इस्कॉन में भी आके वो दिखाते हैं कि मैं इस्कॉन का बड़ा मेंबर कुछ हूँ, मैं तो कुछ बड़ा महान व्यक्ति हूँ। तो उसके व्यवहार से जो होता है वो व्यक्ति कुछ बोलेगा नहीं उस समय, क्योंकि उसमें उसको पावर नहीं है, लेकिन वो दोबारा इस्कॉन आने से पहले सोचेगा दस बार, नहीं जाऊंगा वो मंदिर, व्यवहार बहुत गंदा है भक्तों का। या मान लीजिए आप प्रसाद काउंटर में खड़े हो, आपको प्रसाद कोई मांगा, ठीक है, अभी एक, एक ड्रोन मान लो प्रसाद मांगा, उसको अच्छा लगा, एक और मांग लिया, तो जो है अगर एक <clears throat> जैसे बाहर डोना प्रसाद मिलता है तो एक डोना प्रसाद हलवा मांगा, एक्स्ट्रा मांग लिया, तो अगर इमेच्योर डिवोटी होगा वो कैसा बोलेगा, अरे एक ही मिलता है, पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं खाले फ्री में खाने के लिए, ऐसे करने के लिए। अगर आप ऐसा बोलोगे वो क्या सोचेगा, वो कभी और आना नहीं चाहेगा इस्कॉन मंदिर, बोलेगा क्या रे एक डोना हलवा के लिए लोग ऐसा व्यवहार करें। अगर चलिए आपके पास कम भी हलवा, सबको एक ही देना है, तो आप प्रेम से बोल सकते हो उसको, प्रभु जी माफ कीजिएगा, बहुत सारे भक्त बाकी हैं, एक ही हम दे पाएंगे, तो और कल जब ज्यादा बनेगा तो फिर से आइएगा, फिर और ले लीजिएगा, है ना। तो ऐसा कर सकते हैं, तो एटलीस्ट आपकी विनम्रता से उसका पेट भर जाएगा।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके प्रसादम, दर्शन, ये सब सेंसिटिव एरिया है। मैं आप लोगों को क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आगे कभी ऐसा मौका आएगा जब आप ऐसे लोगों से मुलाकात आपकी होगी, तो क्या है, उनको ऐसा फील कराइए कि आप इंपॉर्टेंट हो, आप मंदिर आए हो, आप भगवान की सेवा में आए हो, बड़ा भाग्यशाली आप, हम बहुत खुश हैं कि आप आए हो मंदिर। ये मत फील कराइए अरे आ गया मंदिर, अब ये, अब ये अपना जो है मतलब माने feeling making feel very less important, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए। मंदिर के अपने घर में ही क्यों ना हो, अगर कोई भूले भटके आपके घर भी आ गया मान लो, तो शास्त्र कहता है कुछ नहीं है तो एक गिलास पानी पिला दो उसको, खाली बैठने के लिए आसन तो दे दो। तभी ये मत फील कराइए कि दुश्मनी क्यों ना हो, अरे क्यों आ गई हमारे घर, है ना, ये नियोफाइट नेचर है। तो इसलिए क्या है, हार्मफुल, फुलिश, मूढ़ व्यक्ति जिसको पता नहीं किस समय क्या बोलना है क्या नहीं बोलना है, वो कभी भक्त नहीं हो सकते वो लोग। भक्त मीन्स जेंटलमैन और जेंटल वुमेन। प्रभुपाद जी हमेशा बोलते थे my devotee should be a gentleman और जेंटल वुमेन। उसका व्यवहार इतना रिफाइंड होना चाहिए कि लोग उसकी बातों को सुन करके, उसको देख करके लोग इंप्रेस होना चाहिए, अरे हमें भी भक्ति करना है, ये हमारा व्यवहार होना चाहिए, ऐसा प्रभुपाद जी कह रहे हैं। और बोलते प्रभुपाद जी भक्त जो है हमेशा अच्छे गुणों से संपन्न रहता है, क्योंकि वो भगवान के गुण है। आप हमेशा याद रखिए कि हमारे रिफ्लेक्शन में लोग कृष्णा को देख रहे हैं, है ना। भक्तों जब हम प्रचार करते हैं, हमारे थ्रू वो कृष्णा को देख रहे हैं। हम जैसा व्यवहार करेंगे वो वैसा इमेज कृष्णा का बनाएँगे। कृष्णा भी ऐसे ही होंगे। जब उनके भक्त ऐसे हैं तो कृष्णा भी ऐसे ही होंगे शायद, ऐसा लोगों के मन में जनरली आता है। तो इसलिए क्या है, प्रयास करना चाहिए एज अ डिवोटी कि हम, हम भी ऑफकोर्स रजोगुण तमोगुण में भरे पड़े, लेकिन फिर भी एटलीस्ट जब हम पब्लिक में हैं, हम जब भक्तों से डील कर रहे हैं, उस समय थोड़ा सेंसिटिव होना चाहिए, दूसरों के फीलिंग्स का कदर होना चाहिए, दूसरों के ओपिनियंस को मत देना चाहिए, दूसरों को छोटा नहीं समझना चाहिए, और हर एक भक्त को इम्पोर्टेंट, इक्वल इम्पोर्टेंट देना चाहिए, उसकी सुविधा के लिए कार्य करना चाहिए। आप देखिए ये सब करेंगे, आप देखोगे ऑटोमेटिक इतना अच्छा आपके अंदर भाव आएगा और इतने अच्छे फ्रेंड्स बनेंगे। जैसे भी कई लोग हाथ नहीं उठाए, उसका कारण कहीं ना कहीं ये है कि हमने कभी प्रयास नहीं किया ऐसे भक्तों को अपने से जिंदगी से जोड़ने के लिए। तो इसीलिए क्या है, हमारे जीवन में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जिससे हम शेयर कर पाए, हम हमेशा आके अपने अपने में ही रह गए। लेकिन अभी भी समय है, अभी हम प्रयास कर सकते हैं, लोगों के पास जाइए, मिलिए, भक्ति शेयर कीजिए, डिस्कस कीजिए, हाँ उनका हेल्प सीख कीजिए, उनसे मदद मांगिए, खुद के भक्ति के बारे में कुछ बताइए, विनम्र होकर के रिश्ता जोड़िए, देखिए कितने फ्रेंड्स बनेंगे। और फिर जो हमारा भक्तिमय जीवन आप देखोगे बड़ा सुंदर बन जाएगा। और ये करते करते कब दिन बीतेंगे, कब रात बीतेंगे, महीने बीतेंगे, साल बीतेंगे, पता नहीं चलेगा। और ऐसे करते करते एक दिन हम पहुँच जाएँगे अपने अंतिम लक्ष्य की ओर। ठीक है, तो आज हम यही दो श्लोक पे विराम देंगे। कुछ अनाउंसमेंट इस प्रकार है, तो अगले वेडनेसडे क्लास नहीं हो पाएगी क्योंकि छह तारीख है, फेस्टिवल रहेगा यहाँ पर। तो कल बलराम जयंती है, तो बलराम जी के बारे में भी मुझे दो मिनट बोलने का इच्छा थी। तो बलराम जी भगवान के बड़े भाई के रूप में आते हैं और वही बलराम जी राम जी के साथ लक्ष्मण छोटे भाई के रूप में आते हैं। बलराम जी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो भगवान को सभी पाँचों प्रकार के रस में सेवा करते हैं, शांत, दास्य, साख्य, वात्सल्य, माधुर्य। और बलराम जी जो हैं वो भगवान के सबसे निकटतम कह सकते हैं, उनका नेक्स्ट एक्सपेंशन है, जस्ट कृष्णा का नेक्स्ट एक्सपेंशन बलराम जी है। और वो आदि गुरु भी हैं। जितनी भी शक्ति हमें आध्यात्मिक जीवन में, जीवन में आती है वो बलराम जी से आती है, क्योंकि वो गुरु को रिप्रेजेंट करते हैं। वही बलराम जी नित्यानंद प्रभु के रूप में भी आते हैं चैतन्य महाप्रभु के साथ। चैतन्य महाप्रभु ने कहा है घोषणा करके, यदि कोई मुझे भजन करता है और कोई नित्यानंद का अपराध करता है, अगर कोई निताई को नहीं भजन करता है, तो भले वो मेरा कितना ही महान भक्त क्यों ना हो, मैं उसका एक भी प्रार्थना स्वीकार नहीं करूँगा, मैं एक भी नहीं। अगर कोई निताई को मतलब बहिष्कार करके केवल चैतन्य महाप्रभु का वो करने का प्रयास कर रहा है, तो इसलिए बलराम जी की उपासना करना हमारा कर्तव्य है, ये भगवान का आदेश है। और बलराम जी आदि गुरु हैं, समस्त गुरु उनसे ही आते हैं। तो और बल जो है शक्ति, आध्यात्मिक शक्ति उनसे ही आती है। इसलिए हम सब कमजोर है आध्यात्मिक जीवन में, ये इसमें कोई बोलने की बात नहीं है, दो दो राय नहीं है। इसलिए कल का दिन बड़ा महत्व है। और बलराम जी ही नित्यानंद प्रभु आपको आपके गुरु से मिलाते हैं। इसीलिए अगर आपको अपना गुरु चयन करना है, कौन है, तो आप बलराम से प्रार्थना कीजिए और कल उनसे बल मांगिए, हे भगवान बलराम जी मुझे बल दीजिए भक्ति में आगे बढ़ने के लिए। तो कल बारह बजे तक उपवास है, उसके बाद अभिषेक होगा, बहुत सुंदर कार्यक्रम होगा मंदिर में। या संभव हो तो मंदिर आइए, बहुत इंपॉर्टेंट दिन है कल बलराम जयंती, तो आप भाग लेते हैं। कल झूलन यात्रा का आखिरी दिन है, तो जो कोई भी अगर आके भगवान झूला नहीं झुलाए होंगे, तो अगर आप व्यवस्था हो पाए तो कल आइए शाम को सात से नौ के बीच में, एक एटलीस्ट एक बार तो झूला झुलाइए भगवान को। और फिर नेक्स्ट छः सात आठ, छः तारीख को शाम से फेस्टिवल शुरू हो जाएगा, सात तारीख जन्माष्टमी है, आठ तारीख जो है वो प्रभुपाद जी का आविर्भाव दिवस है, प्रभुपाद व्यास पूजा है, श्रील प्रभुपाद। तीनों दिन जोरदार कार्यक्रम रहेगा। हम लोगों से क्या रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि सात और आठ को छुट्टी लीजिए अगर पॉसिबल है तो, और टेंपल में बिताइए। अगर आप दूर रहते हैं तो आपकी रहने की व्यवस्था कर दी जाएगी यहाँ पर। हमारे अन्य गृहस्थों के घरों में हमने डिसाइड किया कि आप पहले अगर आप अपना बता देंगे प्रोग्राम तो आपके रहने की व्यवस्था कर दी जाएगी। और सात और आठ को आप टेंपल में बिताइए। सात को तो पूरे दिन भर जन्माष्टमी है, उपवास है बारह बजे तक, तो प्रयास कीजिए उस दिन टेंपल में आए, सेवा कीजिए। बहुत सारी सेवाएँ हैं, कुछ नहीं है तो। और सात तारीख को सुबह दस से नहीं, सुबह साढ़े दस से लगभग एक डेढ़ तक तीन घंटा के हम कृष्ण कथा करेंगे। तो अगर आपको पूर्णतया से कृष्ण कथा में डूबना है। तो उस दिन पूरा कृष्णा बुक की सारी लीलाओं को केवल लीला का स्मरण करेंगे। तो तीन, ढाई तीन घंटा बैठ करके हम प्लान कर रहे हैं अपने गोडाउन में, तो उसमें डूब जाए, जाने का प्रयास करेंगे हम लोग। तो वेल प्रिपेयर्ड होके आइएगा, ठीक से नींद लेके आइएगा, नहीं तो फिर क्लास में नींद आने लग जाएगी तो मुश्किल हो जाएगा। तो हम प्रयास करेंगे ऐसा कथा करने का, और फिर कीर्तन भी रहेगा, और बाकी हमारी बुक स्टॉल में सेवा है, गिफ्ट स्टॉल में सेवा है। तो इसीलिए आप वेल इन एडवांस प्लान कर लीजिए। अभी एक हफ्ता समय है, अपने शेड्यूल को ऐसे प्लान कर लीजिए और पहले इन्फॉर्म कर दीजिए कि कौन कब कैसे आ रहा है। सडनली अगर आप आ जाएँगे और बोलेंगे प्रभु जी अभी कुछ व्यवस्था, तो फिर हम, हमें पता नहीं चलता कि क्या है क्या नहीं। तो सूर्य माता जी, माता जी लोग का काउंट ले रही है सब, तो आप उनको अपना काउंट दे सकते हैं माताएँ लोग। और प्रभु जी के लिए आप लोग सुनील सिंह प्रभु को भी बोल सकते हैं, प्रभु जी को मैसेज कर सकते हैं, या पर्सनली मुझे हृदय माता प्रभु को भी आप मैसेज कर सकते हैं। अरुणा माता जी भी हैं, उनको भी आप काउंट दे सकते हैं। तो अपना प्लान बता दीजिए कि आपको आना है और अगर सेवा में भाग लेना है तो हम आपको एंगेज करेंगे सेवा में। और ये जन्माष्टमी बहुत यादगार है, हम ऐसी प्रार्थना करते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद। पाँच छः मिनट है, कुछ किसका प्रश्न है, कुछ कमेंट है तो आप बोल सकते हैं। हरे कृष्णा।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ यस प्रभु जी।
प्रभु जी बलराम जी के बारे में आपने कि पाँचों रसों के से परिपूर्ण है, थोड़ा सा उस पर और बताइए ना।
हाँ, तो जैसे मुझे पता था कोई तो प्रश्न पूछेगा ये। तो बलराम जी शांत रस में जो है भगवान के सैया अनंत शेष के रूप में बनते हैं, तो शांत रस में वैसे सेवा करते हैं। तो जितने भी चीजें हम भगवान की सेवा में यूज करते हैं, कॉन्शेल, कोई भगवान का बेड, ऑल्टर, घंटी, ये सब बलराम जी का विस्तरित रूप है। मृदंग, मृदंग, करताल, जो भी चीजें भगवान की सेवा में यूज होती है, वस्त्र, ये सब भगवान के गहने, आभूषण, ये सब बलराम जी के विस्तरित रूप है। तो इसलिए इनको हम बहुत संभाल के रखते हैं, नीचे फेंकना नहीं चाहिए भगवान की चीजों को। इवन मृदंग करताल को भी सम्मान से रखना चाहिए। तो क्या है, ये सब चीजें बलराम जी के विस्तरित रूप है, ये शांत रस में। दास्य रस में आप देखोगे भगवान कभी-कभी भगवान बलराम जी भगवान कृष्ण के चरण दबाते रहते हैं, है ना। इवन पेड़ भी जब भगवान चल रहे हैं तो उनके ऊपर छाया बना देते हैं, जैसे अनंत से छाया बना देता है। जब भगवान कृष्ण जा रहे थे, हाँ, मथुरा से गोकुल, अनंत से साके छाया बना दिए थे। ये दास्य की भाव है ना, दास्य के रूप में सेवा करते हैं। साख्य तो बोलना ही नहीं है, आप जानते हो कैसे भगवान साथ जाकर के गायें चराते थे, खेलते थे। वात्सल्य, बलराम जी कई बार कृष्ण के प्रोटेक्टर भी बने हैं कि जब कोई समस्या आई है तो बलराम जी जाके प्रोटेक्ट किए भगवान को, और एक बड़े भाई के रूप में जो है वो वात्सल्य भाव, कान्हा कान्हा कह करके छोटे भाई के को एकदम प्रेम देना, वो उस रूप में भी भगवान ने सेवा किया है। माधुर्य भाव में बलराम जी एक अनंग मंजरी के रूप में विस्तरित होते हैं। अनंग मंजरी और वो मंजरी के रूप में बलराम जी जो है भगवान की सेवा करते हैं। तो इस प्रकार पाँचों रसों में बलराम जी भगवान के साथ रहते सेवा करते हैं। ठीक है,
हरे कृष्ण प्रभु जी। प्रभु जी, अ, बलराम जी बड़े होकर आप बोल रहे कि, अ, भगवान के पैर भी दबाए, तो ऐसा।
हाँ, तो देखिए वो कई कई स्थान पर भगवान की भगवत्ता सामने आ जाती है। जैसे जब भगवान ने छलांग मारा कालिया के ऊपर नाचने के लिए, तो बलराम जी जो है उनको पता था, लेकिन भगवान ने उनको कहा था चुप रहना, किसी को बोलना मत, तो सब डर गए थे, लेकिन बल-, बलराम जी नहीं कहा, नहीं कहा। हालाँकि बलराम जी खुद सक्षम है सबको, लेकिन भगवान लीला में कहीं के जहाँ पर, पर बलराम जी शांत बैठ जाते हैं। इस बहुत सारी लीला आप देखो, द्वारका में भी जब वो दुर्योधन वो शादी करा देते हैं इनका अर्जुन और सुभद्रा का, तो बलराम जी दुर्योधन से वो कर रहे थे, लेकिन फिर भगवान उनको बोलते हैं नहीं ये मेरी आज्ञा है। तो कई स्थान पे भगवान अपनी भगवत्ता को ऊपर कर देते हैं, तो फिर बलराम समझ जाते हैं भैया अभी ये अपने भगवान वाले रोल में है, तो उसको <laughs> फिर वो अपना नीचा स्थान ले लेते हैं, है ना। तो लीला की बात है, लेकिन आप एसेंशियली देखोगे तो कृष्ण बड़े हैं ना, मतलब कृष्ण तो भगवान है, परम भगवान है। ठीक है, और कोई?
हरे कृष्ण प्रभु, हरे।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
यस माता जी।
आज वो रक्षाबंधन था ना, वो भद्रा काल क्या था प्रभु जी? ये बहुत कंफ्यूज हो गए कि वो भद्रा काल में रक्षाबंधन नहीं करने का ये सब।
हाँ माता जी, ये हम लोग ये सब भद्रा काला कुछ, अ, ऐसा कुछ सा वैष्णव पद्धति हिसाब से कुछ वर्णन नहीं है।
हाँ।
और ये जो रक्षाबंधन है ये आप देखोगे ऐसे द्रौपदी ने कृष्ण को बनाया था, लेकिन ये एक पारंपरिक फेस्टिवल है जो मनाना चाहिए, कोई बात नहीं है, ये एक त्योहार है, अच्छा है, लेकिन इसमें कोई शास्त्रिक ऐसा कोई जोर नहीं दिया गया है, तो इसलिए आ-, इतना कुछ करने का दरकार नहीं है। ये यूट्यूब यूट्यूब में बहुत सारी चीजें चलती रहती है, उनको तो कुछ मसाला चाहिए, कुछ तो मुद्दा चाहिए, तो वो हर त्योहार में भद्रा उधर लगा देते कुछ तो, कुछ भी आता है तो ये ग्रह है, वो दशा है, वो है, ये है, कुछ नहीं है, सब नाम जप कीजिए, भगवान को स्मरण कीजिए। <laughs> आज सुबह भागवत क्लास में महाराज क्लास देते बढ़िया बोले, बोले रक्षाबंधन के दिन हमें असली रक्षा को पुकारना चाहिए, कृष्णा है, हाँ, कृष्ण हमारे असली रक्षक है, तभी तो द्रौपदी ने पुकारा, भगवान आ गए ना, तो असली भाई कौन हुआ? हम सब राखी बांधे हैं, लेकिन कितना बचा पाएँगे अपनी बहनों को, अगर प्रयास करेंगे, लेकिन फिर भी हम, हम असली भाई अच्छे तब बन सकते हैं जब हम भगवान से उनको भक्त बनाएँगे या भगवान से प्रार्थना करेंगे उनके लिए। हमारा पावर सब भगवान से आता है, हम इंडिपेंडेंट कुछ भी नहीं है हमारा। तो इसीलिए डिवोटी को इतना नहीं सोचना चाहिए अपना, ठीक है, अपना नियम निभाइए, रस्म निभाइए, सब है, लेकिन dependency on Krishna, that is the best thing. ठीक है, ओके, एनीथिंग एल्स?
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ
प्रभु जी एक थोड़ा सा मेरे बेटी ने क्वेश्चन किया है कि इस्कॉन मंदिर में घंटी क्यों नहीं होता?
हाँ,
बाकी जगह जो मंदिर है वहाँ घंटी होता है, घं- ऐसा।
कौन बोला घंटी नहीं होता? आप देखे नहीं आप आकर के?
नहीं नहीं है बैक साइड, मतलब अभी जैसे दूसरे मंदिर में जाएंगे तो सब लोग पहले घंटा बता दें, हम लोग क्या नॉक करते हैं दरवाजा, मतलब इसके पीछे।
हाँ, तो क्या है, जैसे अभी क्लास चल रही है, कोई आके टन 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 घंटा बजा देगा, तो डिस्टर्बेंस हो जाएगा ना। इसलिए प्रभुपाद जी ने नियम बनाया है, हर घंटे का घंटे, जैसे आठ बजे तो आठ बार घंटा बजेगा, नौ बार बजेगा। तो इसीलिए क्या है, बाकी मंदिरों में आप जाते हो तो कोई होता नहीं है, तो भगवान को भी उठाने के लिए घंटा बजाना पड़ता है, भगवान मैं आया हूँ जोर से। लेकिन आप इस्कॉन में आओगे इतना लाइवली है, हमेशा कीर्तन चल रहा है, प्रोग्राम चल रहा है, कथा चल रही है, कुछ तो चल रहा है, तो सब जागे हुए हैं, इसलिए घंटा की कोई दरकार नहीं है। बाकी मंदिर आप देख, देखते नहीं हो क्या, सब सोए पड़े रहते हैं, कुछ कबूतर, कई बार कुत्ते ऐसे घूमते रहते हैं।
हरे
तो इसीलिए तो हमारा तो इतना आरती होता है कि हमेशा छोटा घंटी बजते ही रहता है, प्रभु जी बोल रहे हैं यहाँ पर।
हरे
ठीक है, ये प्रभुपाद जी नियम बनाया है जो भी है। ठीक है, तो यहीं पर विराम देते हैं। Thank you so much. तो आशा करते हैं कि आप अपने जन्माष्टमी को बहुत अच्छे से प्लान करेंगे और ये जन्माष्टमी आपके लिए बहुत यादगार रहे, आपके भक्ति में वर्धक रहे। सात दिन बाकी, प्रिपेयर कीजिए अपने आप को, कृष्णा बुक पढ़िए, पूरा सरचार्ज हो जाइए भक्ति से। ऐसा मौका, ये सब माधव तिथि है, ये सब हमें भक्ति में एकदम ओतप्रोत करने के लिए आते हैं। ये सब तिथि भगवान हमको मौका दे रहे हैं, तो इस मौका को खोइए मत। तो फुल्ली प्लान करके बढ़िया से सेवा में रत हो जाइए, तो बड़ा आनंद आएगा। हम भी इंतजार कर रहे हैं बेसब्री से और बहुत आनंद आने वाला है। Thank you. Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय।
हरे कृष्णा।
हरे।